नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में Happiest Minds, एलटीआई और केपीआईटी टेक्नोलॉजी के जो है फ्यूचर के 10 साल बाद के जो है प्राइस क्या रहने वाले हैं वो देखेंगे, एक शेयर का क्या प्राइस होने वाला है। तो पहले मैं बता दूं, Happiest Minds की अगर बात करें, इस कंपनी ने जब लिस्टिंग हुई थी उससे लेकर टॉप तक इस कंपनी ने 300% के आसपास के रिटर्न दे दिए थे, ठीक है। तो 300% के रिटर्न जो है सिर्फ एक साल में, एक साल में काफ़ी मायने रखती है कि पैसे को तीन गुना इस कंपनी ने किए थे। आगे चल के ये कंपनी बढ़िया पैसा छापने वाली है। यदि बात करें इस कंपनी की तो पैंतीस परसेंट के आसपास जो है डिस्काउंट पे ये stock चल रहा है। इस कंपनी की अगर बात करें तो 35% की कंपाउंडिंग आपको मिल, मिलेगी आने वाले टाइम में। तो हम, मैं दिखाना चाहूँगा आपको कि 10 सालों के बाद कितना प्राइस जो है इसका एक शेयर का होने वाला है। फिलहाल जो प्राइस है नाइन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के आसपास का एक शेयर है, तो उसके अकॉर्डिंग 35% की कंपाउंडिंग से हमारा जो पैसा बनने वाला है 10 सालों के बाद एक शेयर की वैल्यू क्या होने वाली है तो वो मैं दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे एक शेयर की जो वैल्यू लगभग जो है बीस हज़ार रुपये का एक शेयर होगा आने वाले 10 साल में। तो यहाँ पे पैसा करीब करीब 20 गुना तक हो रहा है, ठीक है। तो आगे चल के मुझे लगता है ऐसे ही पैसा ये कंपनी बना करके देगी। इसके बाद हम देखेंगे दोस्तों तीनों ही शेयर में जो है पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करें तो कितना पैसा हमारा लॉन्ग टर्म में 10 साल में और 20 साल में बनेगा। अगले शेयर की अगर बात करें, अगली कंपनी है दोस्तों केपीआईटी टेक्नोलॉजी। हालांकि इस कंपनी की अगर बात करें रिकॉर्ड की तो सेमीकंडक्टर चिप जो होती है वो ये कंपनी बनाती है। सेकंड जो है ऐसी कंपनी है जो सेमीकंडक्टर चिप बनाती है। यहाँ पे इस कंपनी की लिस्टिंग हुई थी 2019 में। तीन साल में इस कंपनी ने 532% के रिटर्न दिए, बहुत बढ़िया रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। आगे चल के ये कंपनी भी को बहुत ही बढ़िया रिटर्न आपको देगी। यहाँ पे यदि कंपाउंडिंग की अगर बात करें ना केपीआईटी टेक्नोलॉजी में, तो इसके लास्ट तीन सालों का जो सीएजीआर है 91% का सीएजीआर है। मुझे लगता है ये कंपनी भी आगे चल के सिर्फ 35% का ही लॉन्ग टर्म में जो है रिटर्न देगी। तो इसके शेयर की अगर बात करें, एक शेयर की जो वैल्यू है छः सौ सतासी रुपये का एक शेयर है। तो मैं दिखाना चाहूँगा छः सौ सतासी रुपये का जो शेयर है वो 10 सालों के बाद कितने का होने वाला है। तो अगर ये कंपनी लगातार ऐसे ही रिटर्न देती है तो आपका एक शेयर जो होगा वो तेरह हज़ार आठ सौ तेरह रुपये का एक शेयर होगा आने वाले 10 सालों में। तो देखिएगा केपीआईटी टेक्नोलॉजी का एक शेयर कितने का वैल्यू का हो रहा है, तेरह हज़ार रुपये के आसपास का एक शेयर हो रहा है। तो काफ़ी बेहतरीन रिटर्न ये भी कंपनी आपको देगी। अगर बात करें नेक्स्ट जो कंपनी है वो है लार्सन टर्बो इन्फोटेक, जो कि लार्ज कैप कंपनी है। और इस कंपनी के रिकॉर्ड की अगर बात करें ऑल टाइम की, तो इसकी लिस्टिंग करीब मैं दिखाना चाहूँगा, इसकी लिस्टिंग हुई थी 2016 में, लगभग छः साल हो गए। छः सालों में इस कंपनी ने लगभग 600% की रिटर्न दिए हैं, लगभग हर साल 100% के आसपास के एवरेज रिटर्न दिए हैं, ठीक है। तो आगे चल के ये कंपनी भी काफ़ी बेहतरीन कर सकती है। मैं दिखाना चाहूँगा इसमें काफ़ी गिरावट हो चुकी है, यहाँ पे मौका मिल रहा है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। 33% के आसपास की जो है गिरावट है। यदि बात करें इसकी कंपाउंडिंग की तो काफ़ी बढ़िया कंपाउंडिंग देखने को मिलेगी। मैं दिखाना चाहूँगा यहाँ पे पाँच साल की जो कंपाउंडिंग है थर्टी सेवन परसेंट की, तीन साल की फोर्टी वन परसेंट की। तो यहाँ पे ये भी stock जो है 35% की कंपाउंडिंग आराम से दे देगा। तो इसके एक शेयर की वैल्यू दोस्तों चार हज़ार सात सौ साठ रुपये। इसके अकॉर्डिंग देख लेते हैं कि एक शेयर की वैल्यू 10 साल बाद कितनी होने वाली है। तो चार हज़ार सात सौ साठ रुपये मैं डाल देता हूँ एक शेयर की वैल्यू, और इसमें 35% का जो रिटर्न 10 साल के बाद एक शेयर की वैल्यू हो जाएगी पिचानवे हज़ार रुपये। तो देखिएगा लगभग पाँच हज़ार रुपये का stock जो है पिचानवे हज़ार रुपये का हो जाएगा एक शेयर। अगर ये कंपनियां स्प्लिट नहीं देती है, बोनस नहीं देती है, तो ये शेयर का प्राइस होगा एक शेयर का। अगर स्प्लिट दे देती है तो इसका जो है टुकड़ा हो जाएगा उतनी प्राइस का, ठीक है। अब हम मान के चले यहाँ पे पचास हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट करें इन तीनों stock में और दस साल का टाइम दें पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ, तो यही पचास हज़ार रुपये आपको दस लाख रुपये बना करके देंगे। लेकिन इसके लिए टाइम देना पड़ेगा आपको दस साल का। अगर टाइम नहीं देते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। यहाँ पे यदि बात करें बीस साल बाद की, तो बीस सालों के बाद यही पचास हज़ार रुपये आपको दो करोड़ बना करके दे देंगे। मुझे ऐसा लगता है कि लगभग जो अच्छे शेयर है ना वो तीस पैंतीस परसेंट की रिटर्न दे देंगे स्टार्टिंग के दस सालों में, क्योंकि इनकी लिस्टिंग अभी हुई है तो ये स्मॉल कैप टाइप के और मिड कैप कैटेगरी के शेयर है, तो 35% की एवरेज जो है सालाना रिटर्न आराम से दे सकते हैं शेयर ऐसे है, ठीक है। अच्छे चले तो पचास हज़ार की इन्वेस्टमेंट बीस सालों के बाद आपकी हो जाएगी दो करोड़ दो लाख रुपए की, ठीक है। तो आगे चल के ऐसा भरपूर पैसा बनने वाला है इन कंपनियों से। आप यदि आपके पास इनमें से कोई भी शेयर है तो आप इन्वेस्टेड पकड़ के रहिएगा इनको, और लॉन्ग टर्म में ऐसे ही पैसा आपका भी बनने वाला है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.